To our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Bengal Warriors versus Telugu Titans pro kabaddi league match जो खेला जाएगा हैदराबाद में। क्या हो सकती है स्टार्टिंग सेवन, क्या रहेगी स्मॉल लीग की team, multiple grand league create करेंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाना। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़ना है, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा क्योंकि वीडियोज आती हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। सो, बात करते हैं यहाँ पर पहले जो है पॉइंट्स टेबल की। सो बंगाल वॉरियर जो है आठवें पोजीशन पर है, इंपॉर्टेंट मैच है उनके लिए। तो तेरह में से अभी तक छह मैच जीते हैं और यहां पर जो है टोटल सैंतीस पॉइंट इस टीम के हैं। वहीं जो मैच है वो है आज तेलुगु टाइटंस से, जिनका इस सीजन बहुत ही बेकार जा रहा है। चौदह में से कितने मैच जीते हैं, सिर्फ एक मैच जीता है, सारे मैच मतलब तेरह मैच जो है वो हारे हैं। सो यानी कि बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस अभी तक तेलुगु टाइटंस की सीजन में रही है। Bengal Warriors की तरफ से बात करें सो मेन डिफेंडर जो है वो है गिरीश मारुति, लेफ्ट कॉर्नर पर खेलते हैं। बहुत ही तगड़ा स्टार्ट इन्हें स्टार्टिंग के मैचेस में मिला था, लेकिन फिर पिछले कुछ जो है आ, कुछ मैचेस जो है इनके फ्लॉप गए और लास्ट के लास्ट मैच में भी इक्कीस दिए, लेकिन उससे पहले सत्तर और इक्यानवे पॉइंट दिए हैं। सो अगर आप जो है बंगाल के फेवर में टीम बनाते हैं तो आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहते हैं गिरीश मारुति, क्योंकि ये अपने दिन पे सौ से ज्यादा पॉइंट्स भी लाकर दे सकते हैं। अभी लास्ट के दो मैच से शक्तिवेल आर खेल रहे हैं। लास्ट मैच में सिर्फ एक ही पॉइंट दिया था, लेकिन उससे पहले जो मैच खेला था उसमें एक सौ एक पॉइंट दे गए थे। ठीक है, सो अगर खेलते हैं तो क्रेडिट सेवर का काम आपको करके दे देते हैं, ट्राई कर सकते हो। लेकिन इनकी जगह शुभम शिंदे को वापस लाया जा सकता है, इनकी परफॉर्मेंस अभी तक अच्छी रही है। और शुभम शिंदे लास्ट मैच में जो है ना सब्स्टिट्यूट खेले थे, ठीक है, और तब भी आके आपको चालीस पॉइंट दे गए थे। सो अगर ये एज अ सब्स्टिट्यूट भी खेल रहे हैं तो आप इनको चाहो और रिस्क लेना चाहो ग्रैंड लीग में तो ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मल्टीपल टीम्स बनाते हैं और हाई रिस्क पर खेलते हैं और अगर आ, खेल रहे हैं स्टार्टिंग सेवन में तो शुभम शिंदे जो है एक अच्छी पिक आपके लिए बन सकती है। वैभव गर्जे हैं जो अच्छा कर रहे थे स्टार्टिंग के मैचेस में, लेकिन पिछले कुछ मैचेस में इनकी भी परफॉर्मेंस जो है वो डिप हुई है। दो उनतालीस चौदह, मतलब तीन मैच से लगातार इन्हें फ्लॉप कह सकते हो, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं और जो सामने की टीम है वो बहुत अच्छा नहीं कर रही है, तो एक्सपेक्ट करते हैं कि आज के मैच में अच्छा कर सकते हैं। बालाजी डी है, सो बालाजी डी की बात करें सो एवरेज परफॉर्मेंस इनका रहा है, ज्यादा कुछ खास रहा नहीं है, सारे मैचेस खेले हैं लेकिन ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहती है। चाल तीस चालीस पॉइंट जो है वो आपको देते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में बहुत सारे ऑप्शन नहीं है, दीपक हुड्डा जो है इस मैच में बालाजी ही ऑप्शन है, तो दीपक हुड्डा मेरे हिसाब से बेटर पिक हो सकती है क्योंकि दीपक हुड्डा अपने दिन पे आपको बड़े पॉइंट्स भी लाकर देने की क्षमता रखते हैं। यहाँ पर रेडिंग में श्रीकांत यादव है, श्रीकांत यादव लगातार जो है अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं, चौंतीस यहाँ पर बयासी उन्नीस अट्ठावन तैंतीस अस्सी बीस छब्बीस चालीस। और जो सामने की टीम है वहां पर डिफेंस जो है देखने में बहुत स्ट्रांग है, ऑन पेपर बहुत स्ट्रांग है, लेकिन परफॉर्मेंस स्ट्रांग नहीं आई है, तो श्रीकांत यादव भी अच्छा कर सकते हैं, एक एज अ नॉर्मल प्लेयर एक अच्छी पिक बन जाएंगे। मनिंदर सिंह इंपॉर्टेंट रहेंगे हर मैच में, इनके पॉइंट्स हैं अगर आप देखो तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस रहेगी, चाहे स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग हो। अब देखो ये कम से कम सत्तर परसेंट लोगों के तो कैप्टन होंगे ही होंगे, तो बेस्ट अगर आप देखा जाए कौन बेस्ट प्लेयर है, अगर आप दस टीम भी बना रहे हो ना ग्रैंड लीग की या बीस टीम भी बना रहे हो, तो ये वो खिलाड़ी है इस मैच में जिसमें आप हर टीम में इसको कैप्टन बना सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप हाई रिस्क टेकर हो कि भाई नहीं यार, कि अगर ये ऐसा भी तो है कबड्डी दिन दिन का गेम है, अगर ये फ्लॉप हो गया तो आधे से ज्यादा चांसेस आपके बन सकते हैं, तो अगर आप वो वाले खिलाड़ी हैं, ठीक है, तो आप रिस्क ले सकते हैं। लेकिन बेस्ट चॉइस इस मैच की जो है एज अ कैप्टन, चाहे वो ग्रैंड लीग हो चाहे वो स्मॉल लीग हो, वो मनिंदर सिंह ही रहेंगे। इस टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की बात करें तो यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं वो गिरीश और मनिंदर सिंह, ये दोनों जो है मेरे हिसाब से बेस्ट ऑप्शन है। बाकी शिंदे खेलते हैं तो अच्छी पिक है, हुड्डा जो है वो वैसे बड़े प्लेयर हैं, ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही है, लेकिन गिरीश और मनिंदर सिंह आपकी टीम में होने चाहिए। बात करते हैं तेलुगु टाइटंस की। अगर इनका ऑन पेपर डिफेंस देखा जाए ना तो यार कमाल का डिफेंस है, मतलब कि बहुत ही तगड़ा। विशाल भारद्वाज लेफ्ट कॉर्नर खेलते हैं, अभी तक काफी अच्छी इनकी परफॉर्मेंस जो है वो अच्छी रही है, बावन, छत्तीस, एक सौ उनतीस, पैंतालीस, ठीक है, और यहाँ पर इकसठ, लेकिन फ्लॉप भी हुए हैं, बट स्टिल इस टीम के जो बेस्ट डिफेंडर हैं वो जो है अभी के हिसाब से, फॉर्म के हिसाब से विशाल भारद्वाज है, तो स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट रहेंगे। और तेलुगु टाइटंस के टीम अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहे हो, मतलब इनके फेवर में टीम बना रहे हो, तो विशाल भारद्वाज को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। अंकित है, आप पहले मैच में सत्तानवे पॉइंट, लेकिन उसके बाद कंप्लीट फ्लॉप, बिल्कुल नहीं चले हैं, लेकिन पोटेंशियल रखते हैं। ग्रैंड लीग में एक आधी टीम में ट्राई कर सकते हो। सुरजीत सिंह बहुत एक्सपीरियंस खिलाड़ी, लेकिन एक्सपीरियंस जो है वो मैच में परफॉर्मेंस में नहीं आया, उनहत्तर, तिरासी और ये लास्ट मैच में छप्पन। सो इन इन मैचेस में इनकी परफॉर्मेंस रही है। आप देखो इनके जो खिलाड़ी है ना वो माइनस में बहुत पॉइंट्स दे रहे हैं, क्योंकि जब पिटे हैं ना तो बहुत गंदा पिटे हैं। माइनस टू यहाँ पे हो गया, माइनस फाइव यहाँ हो गया, माइनस नाइन यहाँ पर हो गया। सुरजीत सिंह प्लेयर बहुत बड़े हैं, अगेन ध्यान रखना है। तेलुगु को अगर आप फेवर कर रहे हो तो उस टीम में आप इनको ट्राई कर सकते हो। परवेज बेसवाल मेरे हिसाब से बेस्ट जो करंट फॉर्म के हिसाब से है वो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर विशाल भारद्वाज ही हैं। लेकिन अगर आप जो है इनके बाद किसी को देखते हैं तो वो है परवेज बैंसवाल, जिनकी परफॉर्मेंस भी अच्छी रही है। यहाँ पर तिहत्तर पॉइंट दिए, एक सौ बावन दिए हैं, यहाँ पर पैंसठ दिए हैं। तो अगर पहली प्रेफरेंस विशाल भारद्वाज, फिर यहाँ पर परवेज बेसवाल की आती है। अभिषेक सिंह बहुत ही बेकार सीजन गया है, कुछ खास किया नहीं है। माइनस में भी कितनी बार पॉइंट दिए, माइनस चार, माइनस छह, जीरो, माइनस एक, दो, तो काफी बेकार परफॉर्मेंस है। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे। मोनू गोयत और बेकार परफॉर्मेंस, पांच, माइनस चार, माइनस एक, माइनस तीन, आठ, एक, लगातार पांच छह मैच में फ्लॉप हो रहे हैं, ठीक है।
प्लेयर अच्छे हैं लेकिन परफॉर्मेंस नहीं आ पा रही है इस टीम की, तो यहाँ पर अगर खेलते हैं तो भी ग्रैंड लीग में एक आधी टीम में ट्राई कर लो कि अच्छा दिन हुआ तो पॉइंट दे जाएं, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हो बेस्ड ऑन परफॉर्मेंस जो इनकी रही है, और इनकी जगह टीम जो है चाहे तो चेंज भी कर सकती है। एक प्लेयर जो लगातार पिछले कुछ मैच से चल रहा है वो है बाहुबली सिद्धार्थ देसाई। लगातार परफॉर्मेंस आ रही है 104, 62, 86, 110, 136, तो लगातार पांच मैच से बढ़िया परफॉर्मेंस जारी है। कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाती है, स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग हो। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें सो विशाल भारद्वाज और देसाई दोनों इंपॉर्टेंट हैं। परवेज बेस, बेसवाल भी एक अच्छी पिक बन जाते हैं। स्मॉल लीग में मनिंदर सिंह बेस्ट ऑप्शन रहेंगे सिद्धार्थ देसाई के साथ। डिफेंस में जाना है तो गिरीश अर्नक भी अच्छे ऑप्शन आ जाते हैं। ग्रैंड लीग में अगेन मनिंदर सिंह क्योंकि बेस्ट खिलाड़ी हैं इस मैच के, अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो विशाल भारद्वाज, गर्जे या हुड्डा के साथ आप जा सकते हैं। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और मल्टीपल ग्रैंड लीग की टीम्स। सो अगर हम डिफेंस में बात करें तो गिरीश एर्नक को मैं अपनी टीम में लेना चाहूंगा, विशाल भारद्वाज को मैं अपनी टीम में लेना चाहूंगा। अगर शिंदे खेलते हैं तो एक अच्छी पिक बन सकते हैं। गर्जे हैं, ये भी एक अच्छी पिक है। रिसेंट भले ही दो तीन मैच अच्छे ना गए हो लेकिन अच्छा करने की पोटेंशियल जरूर है। अगर तेलुगु से ट्राई करना चाहते हो तो यहाँ पर परवेज बेसवाल एक अच्छी पिक बन जाते हैं। अंकित हैं जो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। शक्तिवेल खेलते हैं तो इनको क्रेडिट सेवर की तरह अपनी टीम में जरूर रख सकते हो। यहाँ पर सुरजीत सिंह है, ठीक है। ग्रैंड लीग अगर सुरेंद्र नाडा आपको खेलते हुए नजर आ जाएं ग्यारह क्रेडिट में बहुत शानदार पिक ये बन जाएंगे। तो अभी के लिए गिरीश एर्नक और भारद्वाज को हमने लिया है। ऑलराउंडर में दो ऑप्शन आ जाते हैं, यहाँ पर हैं दीपक निवास हुड्डा और बालाजी डी। मैं यहाँ पर दीपक निवास हुड्डा के साथ जाना चाहता हूँ, यहाँ पर आप चाहें तो बालाजी डी के साथ भी जा सकते हैं। परफॉर्मेंस जो है दीपक निवास हुड्डा की भी बहुत अच्छी नहीं आई है। एक बोनस टिप दे देता हूं, मनोज गौड़ा, ठीक है। हर मैच में जो इनके आपको ये पॉइंट देख रहे हो ना एक सौ उनहत्तर, ये सब सब्स्टिट्यूट के पॉइंट है, अभी तक प्लेइंग ही नहीं मिली है, लेकिन ये सब्स्टिट्यूट में आ जाते हैं और भाई अपने दिन पे ना पॉइंट दे जाते हैं। सो बहुत सारी टीम अगर लगाते हो ग्रैंड लीग के, ग्रैंड लीग खेल रहे हो, देखो जैसे यहाँ पर तिरालीस पॉइंट दे गए थे, सिलेक्शन कितना है आधा परसेंट भी नहीं था, ठीक है ना। और यहाँ पर भी जो है ये बावन पॉइंट पहले मैच में सिलेक्शन मतलब महज एक आधे से भी मतलब चवन्नी वाला भी नहीं था, ठीक है ना, point one four percent selection. तो ये आ जाते हैं गेम में। अगर मल्टीपल टीम्स लगाते हो और रिस्क लेने का भाई क्षमता रखते हो तो भाई ट्राई कर सकते हो, गेम में आ जाते हैं, सब्स्टिट्यूट ही खेलते हैं और ये ठीक है। बात करते हैं रेडिंग में। रेडिंग में यहाँ पर मनिंदर सिंह और देसाई दोनों को हमने अपनी टीम में लिया है। अब यहाँ पे ऑप्शन क्या है, यहाँ पर जादव है, मोहित गोयत हैं, अभिषेक हैं, ठीक है, ये तीन ऑप्शन है। यहाँ पर इन दोनों की फॉर्म बेकार चल रही है, सो मैं इनको नहीं ले रहा हूं। यहाँ पर अब आ जाता है कि हमने बंगाल का एक डिफेंडर ज्यादा लेना है या फिर एक रेडर, ठीक है। अब यहाँ पर गर्जे को ले सकते हो, शिंदे खेलते हैं उनको ले सकते हो, आ, क्योंकि यहाँ पर आ, तेलुगु का यहाँ तरफ से अगर हम देखा जाए तो रेडिंग अच्छी चल रही है क्योंकि देसाई फॉर्म में है, तो मैं डिफेंस को ना लेके मैं यहाँ पर बंगाल के रेडर को ले रहा हूं, जादव को, क्योंकि यहाँ पर अभी तक जो है टाइटंस का डिफेंस उतना नहीं चला है, तो उम्मीद कर रहे हैं कि जादव इस मैच में अच्छा कर जाएंगे, तो हमने उनको ले लिया है। अब क्रेडिट बचता नहीं है तो क्रेडिट नहीं बच रहा है तो कौन लेंगे हम अपनी टीम में, शक्तिवेल आर हमारी टीम में आ जाते हैं। सो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। इसमें एक से दो चेंज हो सकते हैं। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा दो, जैसी वीडियो आएगी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करते हैं कैप्टन की। सो सिंपल चॉइस है, मैं तो सत्तर परसेंट कह रहा था, बहत्तर परसेंट जो है मनिंदर का वो जो है रेट हो चुका है। कैप्टन तो सबका ही ये होने वाले हैं और बेस्ट प्लेयर भी हैं, क्यों ना हो। तो मनिंदर सिंह को कैप्टन हमने किया है। वाइस कैप्टन देसाई का ऑप्शन है या इवन गिरीश मारुति अरनेक को भी कर सकते हो। मैंने अभी के लिए देसाई को किया है। सो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। अब बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो मल्टीपल टीम्स क्रिएट करी हैं। Team one same small league वाली टीम, बस कैप, वाइस कैप्टन चेंज करके गिरीश मारुति अरनेक को कर दिया है। यही होता है कबड्डी में, एक आधा प्लेयर इधर से उधर और ग्रैंड लीग विन हो जाती है, ठीक है, ध्यान रखना है। आ, टीम टू की बात करते हैं। टीम टू में हमने क्या किया है कि हमने यहाँ पर आ, देसाई को रखा है, यहाँ पर अंकित को ले लिया, ठीक है, और यहाँ पर हमने जादव को वाइस कैप्टन करके गिरीश अरनेक के साथ आ, गर्ज आ, जो है गर्जे भी हमारी टीम में आ गए हैं। सो ये बन जाती है टीम टू। टीम थ्री की बात करते हैं। सो अगेन मनिंदर को कैप्टन किया है, गिरीश अरनेक को वाइस कैप्टन किया है। यहाँ पर इस टीम में हमने जो है शक्तिवेल गर्जे दोनों को लिया है और बैंसवाल को हमने अपनी टीम में ले लिया है। तो ये बन जाती है टीम थ्री, ठीक है। लास्ट टीम एक और जो है, अगर तेलुगु टाइटंस के फेवर में टीम बनानी है तो कैसे बनाए, तो तेलुगु टाइटंस के फेवर में अगर टीम बनानी है तो देसाई को कैप्टन, ठीक है, भारद्वाज इनके जो मेन प्लेयर हैं उन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन, बैंसवाल को लिया है और सुरजीत सिंह को, जो दोनों सीनियर खिलाड़ी हैं। यहां से मनिंदर सिंह, दीपक निवास हुड्डा और गर्जे, इन तीन को हमने अपनी टीम में लिया है। चांसेस वैसे जो है बंगाल के ही हैं, क्योंकि अभी तक जो है तेलुगु ने चौदह में से एक ही मैच जीता है, लेकिन ऐसा नहीं है कबड्डी में अपने दिन में कोई भी अच्छा कर सकता है। सो अगर आप तेलुगु के फेवर में टीम बनाते हो, अगर तेलुगु जीतती है, तेलुगु टाइटंस जीत जाती है, तो आपकी रैंक बहुत ऊपर आ सकती है। लेकिन नुकसान यह है कि अगर आप उनके फेवर में टीम बनाते हो तो ग्रैंड लीग में पैसे डूबने की भी चांस है, तो रिस्क अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। चांसेस जो है मैच में वो बंगाल के जीतने के ज्यादा हैं। सो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कौन जीतने वाला है ये मैच, आ, क्या Bengal Warriors जीतेगी या सरप्राइज कर सकती है तेलुगु टाइटंस, कमेंट करके जरूर बताना। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.